आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ और प्रेजंट CO2 के साथ react करके एक thin layer देता है वो thin layer होती किस चीज़ की है तो option number one है हमारा calcium CaHCO3 whole twice दूसरा है CaO तीसरा है CaOH whole twice चौता है CaCO3 यानि की calcium कारोंने तो हमें बताने हमें से कौन सा हमारा वो layer होती है तो जब हमारा lime water कह सकते हैं यह क्या होता है हमारा lime जो है slaked lime को हम क्या कहते है lime water भी कहते हैं इसको जब हम react करवाते हैं CaOH का whole twice को जब यह हम react करवाते हैं carbon dioxide से तो हमें मिलता क्या है हमें मिलता है calcium carbonate यानि की CaCO3 प्रोडक्ट में हमें CaCO3 और पानी मिलता है यानि की जब हम calcium hydroxide को slaked lime को atmospheric hydrogen से react करवाते हैं तो calcium carbonate मिलता है जो की एक white PPT होता है white precipitate होता है और साथ में पानी मिलता है तो जो thin layer होती है किसी भी चीज़ की वो क्या होती है वो होती है हमारी calcium carbonate की और ऐसा क्यों होता है कि हमें thin layer मिलती है वज़े ये होती है कि पानी में calcium carbonate क्या होता है insoluble होता है insoluble calcium carbonate is insoluble in water soluble in water तो जिसकी वज़े से जो पानी होता है उसके सते है पानी और ये दोनों mix होते है तो इनकी जो है layer बन जाती है ऐसा लगता है कि calcium carbonate की white precipitate की क्या बन गई है layer बन गई है ऐसा इसी लिए होता है क्योंकि calcium carbonate insoluble होता है और ये एक white PPT होता है तो हमार जो correct answer हो जाता है वो हो जाता है option number 4 याने की CACO3 Thank you